Hello students, welcome to Toppers Zone. तो आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ का chapter number nine force and laws of motion, जिसका हम NCERT फाइनल एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 16 इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। सो, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो चैनल को SBSCRIBE कर दें और बेल आइकन को जरूर तो अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो चैनल को SBSCRIBE कर दें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, जिससे आपको आने वाली सारी नोटिफिकेशंस मिल सके एंड वीडियो को पूरा एंड तक देखें। और अगर आपको कोई भी डाउट रहता है आप हमारा Telegram Discussion Group या फिर WhatsApp group भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो से क्वेश्चन नंबर 16 से। सो देखते हैं क्या चीज़ गिवन है और क्या हमें फाइंड आउट करनी है। So an object of mass 100 kg is accelerated uniformly from a velocity of 5 meter per second to 8 meter per second in 6 seconds. So calculate the initial and final momentum of the object. Also find the magnitude of the force exerted on the object. So mass given है, initial velocity given है, final velocity given है, time given है। हमें यहाँ पर initial और final momentum find out करना है and last में force भी find out करना है। देखते हैं इसका, देख लेते हैं जो भी हमें चीज़ गिवन है। इनिशियल वेलोसिटी u हमें गिवन है 5 metre per second and small v final velocity हमें गिवन है 8 मीटर पर सेकेंड, गिवन है 6 सेकेंड्स। सो यहाँ पे फाइंड आउट क्या करना है, initial and final momentum. So momentum का फॉर्मूला होता है हमारे पास P is equal to m into V। अब इनिशियल मोमेंटम की बात हो रही है और फाइनल मोमेंटम की बात हो रही है, तो फाइनल मोमेंटम हो जाएगा P is equal to M V या फिर P2 is equal to M V भी लिख सकते हैं और initial momentum P1 is equal to M U भी लिख सकते हैं। एंड वन मोर थिंग, यहाँ पर हमें मास भी गिवन है, वो भी लिख लेते हैं, m is equal to 100 K G। अब यहाँ पर हमने इनिशियल मोमेंटम भी फाइंड आउट करना है और फाइनल मोमेंटम भी। तो सबसे पहले हम करते हैं initial momentum. Initial momentum is equal to M U, because इसके अंदर जो u है वो इनिशियल वेलोसिटी है, तो एम यू क्या हो जाएगा 100, m की वैल्यू 100 है और u की वैल्यू 5, तो कितना हो जाएगा 500 और यूनिट हो जाएगी kg metre per second. kg unit होती है मास की एंड u की यूनिट होती है, मतलब वेलोसिटी की यूनिट होती है मीटर पर सेकेंड। इसी तरह से फाइनल मोमेंटम भी फाइंड आउट कर लेते हैं, वो हो जाएगा एम वी, एम कितना है 100, वी कितना है 8, कितना हो गया 800 kg metre पर सेकेंड। अब यहाँ पर हमने इनिशियल मोमेंटम भी फाइंड आउट कर लिया है और फाइनल मोमेंटम भी फाइंड आउट कर लिया है। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, force निकालना है। अब force का जो फॉर्मूला होता है अगर हम देखें तो F is equal to होता है एम ए, ठीक है। हमारे पास यहाँ पर ए नहीं है तो ए की जगह हम v minus U by T भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ लिख लेंगे m into v minus U divided by T, because यहाँ पर v भी है, u भी है और m भी है और t भी है। तो 100 इंटू we की वैल्यू कितनी थी 8 और u की value 5 and divide by time कितना दे रखा है 6। तो जब आप इसे सॉल्व कर लेंगे 100 इंटू 8 में से 5 गए 3 डिवाइड बाय 6, इसे सॉल्व कर लेते हैं 3 वन ज़ा 3, 3 टू ज़ा सिक्स एंड यहाँ पर हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन और ज़ीरो। तो यहाँ पर force की जो वैल्यू है वो आ गई 50 newton, F is equal to 50 newton. और यही हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना था, initial momentum, final momentum and force. So initial momentum last में लिख देंगे कितना है, initial momentum of the object is 500 kg meter per second and final momentum of the object is 800 kg meter per second. And force जो है लास्ट में लिख देंगे force is equal to 50 newton. तो यही चीज़ें हमें फाइंड आउट करनी थी, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। तो आज की इस वीडियो के अंदर हमने देखा है question number 16 force and laws of motion का फाइनल एक्सरसाइज का क्लास 9 का। So thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and comment.